Assalamu alaikum welcome to student tube आज के स्लेक्चर में चापर 7 आइकां पार्ट 1 बिजिनस मैथ पुकर शाहिद जमाल की चप्टर है मैट्रस इस एन डिटर्मिनेंट कुछन है 7.89 अब यहां पर पहले टी फाइंड करेंगे सो वह है 25-7 और 3 dx फाइंड करेंगे तो वह है 24, 19, minus 7 and 3 फिर है dy, so dy में आता है a और c की वैल्यू जो के है 2, 3, and 24, and 19 so d के लिए 2 x 3, minus 5, multiply by minus 7, so 2, 3 जा 6, minus, minus, plus, 7, 5 जा 35 तो यह हो गए 41, फिर dx, so dx का है 24, multiply by 3, minus 19, multiply by minus 7 so 24, multiply by 3, क्या होता है, 72, minus, minus, plus, 19, multiply by 7, is 133, दोनों को plus करेंगे 133, plus, 72, is 205, then dy की वैल्यू, so 2 x 19, minus 24, multiply by 3, 24, 5, यह है 5, so 24, multiply by 5 आएगा, यहाँ पर, a2 की वैल्यू आएगी न, so a2 की वैल्यू क्या है, 5, ठीक है, so 19, multiply by 2, 38, minus, 24, multiply by 5, 120, 120, minus, 38, is 82, minus का, so, dx upon d, किसलिए होता है, x के लिए, y के लिए, d, y upon d, so dx क्या है, 205, d क्या है, 41, फिर dy क्या है, हमारे पास, 82, minus का, और, 41, 41, मन्स आ, 41, 41, 5, जा, 205, तो यह आंसर आया, 5, 41, मन्स आ, 41, and 41, 2, जा, 82, तो यह आया, minus का, 2, तो आंसर आया, 5, and minus 2, तो यह था, question, उमीद करते हूँ, कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा, वीडियो, helpful लाओ, तो आपने से करना है, like, share, and channel पर new है, तो subscribe, कि बगर मच जाएगा, and for more, you can visit our website, www.studentube.info, Allah Hafiz,